गुड मॉर्निंग स्टुडेंट वेलकम टू दा ओनलाइन क्लास तुडे इस थाटी एट दे अफ आवर ओनलाइन क्लास आप सबके टेस्ट कंप्लीट हो चुके हैं आपको रिजल्ट भी आपको साथ साथ मिली गया होगा ठीक है तो आज हम साइंस का लेसन कंप्लीट करते है अपने पहले आधा कर रहा था ठीक है चलिए देखते हैं क्या है वह लेसन उसमें जो भी आपको वीडियो दी जाती है उसको कंप्लीट देखा कीजिए ठीक है छलिए स्टाट करते हैं लास्ट क्रास्व हमने लेशन स्टार्ट किया था Adaptation in Plants कि जो Plants से अलगला जिगा पर जिगा की अनुसार अपने आपको कि स्शेच तरर जाल लेते हैं जैसे कि हमने पढ़ाता कि Hills में कैसे Plants होते हैं पढ़ाता नहां हमने कि Plains में कैसे Plants होते हैं Plains में क्या होते हैं जो जमीन पे उखते हैं, प्लेंस में कैसे प्लांट उखते हैं, उनकी पत्तियां कैसे होती हैं, ठीक है है, हिल्स में कैसे प्लांट होते हैं, उनकी खासियत क्या होती है, किस तरह की शेप होती है, वो भी हमने सब पढ़ा था, डैजर्ट के प्लांट के बारे मे भी हमने पढ़ा था ठीक है उनके features पढ़े ते और marshy area में जो plant होते हैं दलदल जैसे जमीन में वहाँ पर किस्ता के plant होते हैं वो सब भी हमने पढ़े थे तो ये सब अब तक हमने पढ़े थे terrestrial plants मतलब जमीन पर उगने वाले plants अब जो दूसरा हम स्टार्ट करेंगे आज वह हैं एक्वेटिक प्लांट मतलब पानी में उगने वाले प्लांट ठीक है प्लांट जो है वह पानी में भी पाए जाते हैं ठीक है अब उनके बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे ठीक है तो aquatic plants क्या होते हैं, वो plants जो पानी में होते हैं, चलिए start करते हैं हम इनको The plants that grow in water are called aquatic plants जो plants पानी में बढ़ते हैं, grow करते हैं, उखते हैं, उनी को aquatic plants कहा जाता है Such plants are adapted so that they can survive in the water इन plants की जो खूबिया होती हैं, वो इस तरह से होती हैं, कि ये पानी में भी जिन्दा रह पाते हैं There are three types of aquatic plants, अब देखें, aquatic plants भी three types के हैं Floating plants, जो तैरते हैं plant पानी में Fixed plants, जो जिन plants की जड़े पानी में fix होती हैं Underwater plants, जो पूरी तरह से पानी में ही पाए जाते हैं ठीक है, चलिए पढ़ते हैं Floating plants These plants float on water and have light spongy bodies which help them to remain on the surface Floating plants, देखें क्या कह रहें, जो भी floating plants होते हैं ठीक है, यह पानी के उपर float करते हैं, float का मतलब तैरना ठीक है And have light spongy bodies, और जो जो bodies होती हो गद्देदार होती हैं ठीक है, which helps them to remain on the surface इसी की मदद से यह पानी के उपर रह पाते हैं ठीक है जो plants होते हैं, यह वाले पानी पे उपर तैरते हैं इनकी जो body होती है, मतलब stem हो गई, यह leaves हो गई वो spongy होती है, मतलब गद्देदार होती है ठीक है, जैसे sponge होता है, sponge आपने देखा, अगर उसको दबा सकते हैं उसके अंदर पानी होता है, air होती है, उसी तरह से ठीक है, इसी की कारण यह पानी के उपर रह पाते हैं देखें इसके example क्या क्या है duckweed, water lettuce and water hessence are the examples of floating water ठीक है, यह floating water के examples हैं 3 आगे देखें, fixed plants, fixed plants कैसे होते हैं these plants are fixed to the bottom of the pond but their leaves float on the water अब जो fixed plants होती है, वो तो पानी में नीचे जमीन में गड़ी होती है लेकिन उनकी जो leaves होती है, flowers होती है वो पानी में उपर टैरते हैं ठीक है जो fixed plants होते हैं, इनकी जड़े जो होती है वो तो पानी के नीचे जमीन में fixed होती है जैसे की जमीन पे plant होती है लेकिन जो उनके पत्ते होते हैं, फूल होते हैं वो उपर पानी में टैरते हैं ठीक है, they have hollow stems filled with air उनकी जो stem होती है, तनों होती है, hollow hollow मतलब खोकली होती है और उसमें हवा भरी होती है, जिसकी वैसे टैर पाते हैं broad leaves, चोड़ी पत्तिया होती है with stomata on the upper side और इन plants की जो leaves के stomata होता है वो पत्तियों की उपर की तरफ होता है ठीक है क्योंकि वही हिस्सा बाहर की तरफ निकला होता है ठीक है और नीचे की तरफ इन में stomata नहीं होता इसके example क्या-क्या है lotus, water lily इसके example है ठीक है आपने देखा होगा lotus को पानी के उपर तैरते हुए लेकिन उसके जड़े होती है वो नीचे दमीन में fix होती है अब देखिए underwater plants अब पानी के अंदर के जो plants होते है ठीक है ठीक है अब जो underwater plants होते हैं यह plants कैसे होते हैं यह plants कैसे होते हैं पूरी तरह से पानी के अंदर ही पाए जाते हैं जैसे कि जो floating plants हमने पड़े वो पानी के सता पर पाए जाते हैं fix plants पड़े वो जमीन से नीचे गड़े होते हैं लेकिन होते पानी के ऊपर हैं अब जो underwater होते हैं पूरी तरह से पानी में डूबे रहते हैं आप जो यह प्लांट से साश किस तरह से लेते हैं अपनी बॉडी से साश लेते हैं फिक है इनकी बॉडी की सता होती है उसी से साश लेते हैं इनमें स्टोमेटा नहीं पाए जाता इसके एक्जामपल देखी क्या-क्या है है Trilla and Velesnerea Velesnerea दूसरा नाम क्या है tape grass यह example है underwater plants के Apart from terrestrial and aquatic plants there are some special plants अब देखिए aquatic plants समने पड़े आपने पड़े ठीक है ठीक है terrestrial के अलावा aquatic plants समने पड़े तो इन दोनों के अलावा भी और भी कुछ plants होते हैं ठीक है special plants होते हैं हम उनके बारे में पड़ेंगे देखिए, non green plants, मतलब ऐसे plants जो हरे नहीं होते, ठीक है, कौन-कौन से है, plants like mushrooms, malts and fungus do not have chlorophyll, कुछ plant जैसे कि mushroom हो गया, malts हो गया, fungus हो गया, इनमें chlorophyll नहीं होता है, इसकी विए से हरे नहीं होते, these plants cannot make their own food, अब जो यह plants है, अपना खाना chlorophyll के ना होने की वज़े से अपना खाना यह खुद नहीं बना सकते, ठीक है, they get their nutrition from dead and decaying animals, अब जो यह plants होते है, अपनका खाना कहां से मिलता है, इनको खाना मिलता है, मरे होए plants से, या मरे होए animals से, ठीक है, they are called saprophytic plants, और इन plants को क्या कहा जाता है saprophytic plants, ठीक है, समझ में आया है, जो यह saprophytic plants होते हैं, यह हरे green नहीं होते हैं, ठीक है, और यह अपना खाना खुद भी नहीं बना सकते, यह किस पर निर्वर होते हैं, यह निर्वर होते हैं, मरे हुए जंगली, मरे हुए छोटे मूटे जानवरों पे, ठीक है, आगे दे plants like daughter, mistletoe, grow on other plants because they do not get raw materials from the soil, अब देखें कुछ plants जैसे की daughter, mistletoe, यह क्या करते हैं, यह कुछ ऐसे plants हैं, जो कि दूसरे plants के उपर उपते हैं, क्योंकि इन में इतनी शम्ता नहीं होती कि जमीन में से अपने लिए potions ले सके, ठीक हैं, और क्या करते हैं, they get their food from the plants, or things they grow on, यह जिस भी plant के उपर उपते हैं, उसी को खा के अपना गुजारा करते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा अमर बेल, आपने सुना भी होगा अमर बेल के बारे में, वो जिस भी पेड़ के उपर उपती है, ठीक है, अपना खाना उसी पेड़ से ले लेती है, और एक यह जिस भी पेड़ पर उपती है, तो वो पेड़ ही एकनम से खतम हो जाता है, ठीक है, इसे कहते हैं, पैरसिटिक प्लांट्स, अब देखें, इंसेक्टिवोरस प्लांट्स, प्लांट्स लाइक वीनस फ्लाइट्रेप, पिच्चर प्लांट्स, एंड संड्यू ट्रेप, अब देखें, कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं, जो कीडो को खाते हैं, सही सुना आपने बिल्कुल, कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं, जो कीडो को खाते हैं, कौन-कौन से हैं, वीनस फ्लाइट्रेप, पिच्चर प्लांट, संड्यू, इनकी जो पत्तियां हैं, वो इस तरह को छोटे को खा जाती है ठीक है कि सबसे पहले पढ़े टैस्टियल प्लांट्स जो जमीन पे उखते हैं फिर पढ़े हमने एकोईडिक प्लांट्स जो की पानी में उखते हैं फिर पढ़े अबने special plants जैसे की वैसे की हमने क्या-क्या पढ़ा इसे फ्यशल प्लांट पे नौन ग्रीन प्लांटसThis यह रे नहीं होते है यह पैर्रासीटिव प्लांटस होते हैं जो की दूसरे प्जालिट कयो फ्लांटी उपर उपर उपते हैं लुक्ति उपर एप प्लांट जोगी कि रोगों खाते हैं ठीक है देखें कुछ fact है, paper was first made in paper was first made in Egypt from a grass called papyrus, that is why it is called paper ठीक है जो paper है उसको सबसे पहले Egypt में बनाए गया था और किसकी घांस से बनाए गया था पेपिरस नामक एक प्लांट से की घास से बनाए गया था इसलिए इसका नाम पेपर है ठीक है Redwood tree is the tallest plant in the world that grow to a height of about 300 feet एक Redwood tree नामका एक प्लांट है जो कि दुनिया का सबसे उंचा पेड है ठीक है यह प्लांट है इसकी height 300 feet तक होती है इन इंडिया केके मुंशी टार्टिड अट्री प्लांटिंग फेस्टिवल वन महुचसव इन जुलाई 1950 इंडिया में केके मुंशी जी ने वन महुचसव नामका एक फेस्टिवल स्टार्ट किया था ठीक है चलिए हम इसकी exercise देख लेते हैं banyan people and neem कहाँ होते है वो धि बैद्धन पी प्लांट फीपल औरगिल कहां होते है प्लेन में दस्टेम ओफ गडर्ट अफ प्लांट हैं जो क्ड़क् कि स्टेम होती है वो कैसी होती है strong होती है, flashy होती है, woody होती है वो flashy होती है, गद्देदार Plants that grow in वार्शी area, आर्खोल, जो मार्शी area में plant उपते हैं, उन्हें क्या कहते हैं बताइए उन्हें कहते हैं mangroves Plants like mushrooms and fungus are जो mushroom और fungus होते हैं वो किस तरह के plants हैं, अभी हमने पढ़े non green plants in desert plant photosynthesis is carried out by the जो desert plant होते हैं, इसमें photosynthesis कौन करता है इसमें करता है, green stem fill in the blank, fixed plants have dash stems filled with air ठीक है, जो fixed plants होते हैं, इनकी stem कैसी होती है flashy होती है, ठीक है या spongy कह सकते है dash and dash are non green plant कौन कौन से non green plants है mushroom and fungus dash is a floating plant floating plant कौन कौन सा है अभी हमने पढ़ा था ठीक है, देखे एक्जाम्पल में इधर lesson में hydrilla and venus neria ठीक है, इनसे कोई भी लिख सकते हैं hydrilla is an example of floating plant dash are broad leaves with stomata on the upper side किसके जो stomata है वो उपर की तरफ होती है और चोड़ी पत्ती है fixed plants की ठीक है और एक्जाम्पल दे सकते हैं lotus true-false plants do not adapt themselves to their environment जो plants होते हैं अपने वार्थरबन के साब से नहीं ढलते false plants ढल जाते हैं plants living in water are called aquatic plants जो plants पानी में रहते हैं उन्हें aquatic plants कहते हैं true caniferous bear, trees bear, flowers caniferous trees होते हैं उनके अपर फूल आते हैं आए देखते हैं lesson में caniferous कौन से होते हैं यह है caniferous plant ठीक है जो hills में उखते हैं देखे इस पर लिखा है they do not have flowers तो caniferous plants होते हैं इनमें flowers नहीं होते हैं तो इसमें क्या आएगा false आगे बढ़ते हैं desert plants have pine and thorn like leaves desert plants होते हैं इनकी पत्तियां होते हैं नोकीली और काटेदार होती है जी हां बिल्कुल होती है हमने पढ़ा है आगे चलते हैं marshy place have sticky and clay जो marshy places होती है उसके उपर चिपचिपी और clay smile होती है बिल्कुल हां देखी match करते हैं first picture किसकी है insectivorous plant है नहीं है तो यह इससे match हो जाएगा second है mushroom तो mushroom किस तरह का plant है non green plant उसके बाद यह कैसा है यह है marshy जहों पानी वाली जमीन में होगा हुआ plant है तो यह कैसा है marshy उसके बाद है यह lotus lotus कैसा है fixed plant है यह lotus हमने पढ़ा है अभी उसके बाद last देखी यह parasite है एक main plant है green green उसके ओपर यह बेल सी चड़ गई है ठीक है यह इसको खा जाएगी इसको हम बाद में देखेंगे ठीक है observe how water lilies have adapted to their life in ponds where do their roots go write your observation ठीक है अगर आपने water lilies को देखा है तो आपको उसके बारे में पता होना चाहिए कि किस तरह से वो उखती है उनकी roots कहां पर होती है ठीक है यह सब के बारे में बताना है draw two plants found in your locality in the space provided below आपके आसपास आपकी locality में जो जो आप पेड़ देखते हैं कोई भी दो उनको draw करना है पेड़ हो गया या कोई plant हो गया आपको कुछ समझ में ना आया आओ तो वीडियो अच्छी तरीके से देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए थीक है το हम चलते हैं फिर next class में मिलेंगे आप से, आप सब अपना बहुत अच्छे से ध्यान दखिए, अपना खयाल दखिए, अपनी family का भी पूरा ध्यान दखिए, ठीक है, thank you